आज मौर्य विकास संस्था रजिस्टर्ड बरेली के द्वारा संचालित मौर्य छात्रावास के अंतर्गत महात्मा ज्योतिराव फुले फुले की पत्नी माता सावित्रीबाई फुले की आज जन्म शताब्दी समारोह हम लोग मना रहे हैं, जो तीन जनवरी को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। माता सावित्रीबाई फुले का जन्म 1831 में तीन जनवरी को हुआ था महाराष्ट्र के अंतर्गत, जिन्होंने स्त्री सुधार, स्त्री शिक्षा और स्त्री की दमनकारी जितनी भी नीतियाँ चल रही थीं उनके कारण संघर्ष करके और शिक्षा के क्षेत्र में एक अग्रणी भूमिका निभाई थी। उस कालखंड के अंदर महिलाओं के लिए शिक्षा से वंचित रखा गया था, स्कूल नहीं थे। आपके द्वारा माता सावित्रीबाई फूले के द्वारा खुद पढ़ी और उन्होंने पहला भारत के अंदर ही नहीं बल्कि एशिया के अंदर पहला एक ऐसे विद्यालय की स्थापना की जिसके अंदर महिलाओं के लिए शिक्षा का उन्होंने योगदान दिया। इसीलिए उन्हें हम शिक्षा की देवी कहते हैं, शिक्षा की अग्रणी और शिक्षा की महान समाज सुधारक के रूप में जानते हैं। इसलिए आज संपूर्ण देश ही नहीं बल्कि विभिन्न देशों के अंतर्गत माता सावित्री बाई फूले के लिए शिक्षा की देवी के रूप में हम उनकी पूजा करते हैं, हम उनका जन्मदिन मनाते हैं। क्योंकि आपने स्त्री सुधार के साथ साथ उस समय स्त्रियों पर जो जुल्म हो रहे थे, जो अत्याचार हो रहे थे, जो दमन हो रहा था, उसके प्रति आवाज़ उठा करके समाज को एकत्रित करने का कार्य किया, महिलाओं को एकत्रित करने का कार्य किया। आपने बहुत अत्याचार सहे, आपने बहुत दमन सहे, उसके साथ साथ आपने शिक्षा की लोग जगा करके आपने पूरे भारत में अपना नाम किया था।
बाई फूले ने और उनके पति ज्योतिबा फूले ने मिलकर पूरे समाज को शिक्षित करने का बीड़ा उठाया और बहुत सारे स्कूल खोले। सती प्रथा के लिए भी इन्होंने लड़ाई लड़ी और सती प्रथा का अंत कराया। तो इस तरीके से बहुत सारी कुरीतियाँ थीं। तमाम गरीबों की सेवा करना, असहायों की सेवा करना, बीमारों की सेवा करना इनका काम था। और कोई परित्यक्ता महिला अगर है तो उसको सहारा देना, उसका पुनर्विवाह कराना, ये सावित्रीबाई फूले और ज्योतिबा फूले का काम था। तो समाज में इस तरीके के काम उन्होंने किए, इसलिए वो महान हैं। हम आज उनकी जयंती मनाते हैं और हर वर्ष मनाते हैं और पूरे देश में, दुनिया के तमाम देशों में इसे मनाया जा रहा है।